नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट की सारी समस्याएँ दूर होने वाली हैं। जी हां दोस्तों, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की एंट्री हो चुकी है दरभंगा एयरपोर्ट को लेकर के और उन्होंने डायरेक्ट चिट्ठी लिखी है उड्डयन मंत्री को। पूरी चिट्ठी में क्या बातें हैं एक एक सिलसिलेवार तरीके से आपको बताएंगे, क्योंकि पांच पॉइंट उसमें पांच बड़ी समस्याओं का जिक्र करते हुए बड़ी लंबी चौड़ी चिट्ठी नीतीश कुमार ने उड्डयन मंत्री हरदीप सिंह पुरी को लिखी है और साथ के साथ उन्होंने फ़ोन भी किया है और फॉलोअप भी लिया है। तो ये बड़ी चीज़ है दरभंगा एयरपोर्ट की जो समस्याएं आ रही हैं, खास करके फॉग, एंटी फॉग सिस्टम लगाने की जो बात हो रही है, D V O R, I L S जो लगाने की बात हो रही है, यंत्र लगाने की बात हो रही है, उसको लेकर के अब नीतीश कुमार ने सीधा उड्डयन मंत्री को लिखा है चिट्ठी। तो आपको दिखाते हैं वो चिट्ठी जिसमें मुख्यमंत्री ने लिखी है चिट्ठी 22 तारीख को और इसमें लिखा है, प्रिय श्री हरदीप सिंह पुरी जी, दरभंगा एयरपोर्ट चालू होने के बाद एयरपोर्ट के विकास की काफ़ी संभावनाएं हैं और यहाँ जिस तरह से रिस्पांस मिल रहा है उसके अनुरूप सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएं और शीघ्र ही ये एयरफोर्स बड़ी संख्या में लोगों को संपर्कता प्रदान कर सकता है। और इसके लिए उन्होंने कहा है कि दरभंगा एयरपोर्ट के विकास से जुड़े कुछ बिंदुओं की ओर मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहता हूं। और ये मुख्य जो पांच पॉइंट का उन्होंने इसमें जिक्र किया है, उसमें सबसे पहला आ रहा है कि दरभंगा एयरपोर्ट का नाम कवि कोकिल विद्यापति के नाम पर रखने का जो प्रस्ताव लंबित है, उस पर उन्होंने कहा कि 24 दिसंबर 2018 को ही शिलान्यास के कार्यक्रम में उन्होंने ये घोषणा कर दी थी कि इसका नाम कवि कोपी कोकिल विद्यापति के नाम पर रखा जाएगा, लेकिन ये प्रस्ताव लंबित है, इसको जो है वो फाइनल किया जाए, ये उन्होंने उड्डयन मंत्री से गुजारिश की है। दूसरा पॉइंट उन्होंने कहा है कि यहाँ से उड़ानों की संख्या बढ़ाई जाए और अन्य विमानन कंपनियां भी यहाँ से अपनी सेवाएं दें, इसकी भी व्यवस्था की जाए। तीसरी सबसे अहम चीज़, स्थायी टर्मिनल भवन के निर्माण के लिए जो चिन्हित भूमि है वो एयरफोर्स को जल्द से जल्द दे देनी चाहिए और इसके लिए अविलंब जो ट्रांसफ़र है उसका काम किया जाना है। साथ साथ उन्होंने ये भी लिखा कि राज्य सरकार ने धनराशि आवंटित कर दी है, जो इकतीस एकड़ की बात हो रही है। चौथे पॉइंट पे वो लिखते हैं कि दरभंगा एयरपोर्ट को अब एक अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट कार्गो सहित इसमें विकसित किए जाने की संभावना है और आवश्यकता है। और उन्होंने ये सबसे अहम चीज़ कही है कि लाइन नाइट लैंडिंग फैसिलिटी यहाँ से सुविधा शुरू होनी चाहिए और साथ के साथ धुंध की वजह से जो कम दृश्यता की समस्या यहाँ से हो रही है, उड़ानें रद्द हो रही हैं, रीशेड्यूल हो रही हैं, उसका निदान के लिए उन्होंने कहा है कि आवश्यक उपकरण यहाँ पर अविलंब लगाई जानी चाहिए। तो ये सबसे अहम चीज़ जो अभी इस वक्त की मांग है, वो धुंध की वजह से जो दिक्कतें आ रही हैं, नाइट लैंडिंग सिस्टम उसकी भी मांग की है। और पांचवा जो पॉइंट उन्होंने अंतिम में जिक्र किया है वो चार दीवारी का जिक्र किया है, जो बाउंड्री वॉल नीची है उसका जिक्र किया है कि यदि आवश्यक समझा जाए तो केंद्र सरकार द्वारा एनओसी अगर दी जाए तो राज्य सरकार इस काम को करा सकती है, चार दीवारी ऊंचा करा सकती है। सुरक्षा के दृष्टिकोण से ये अहम है। चार दीवारी अभी नीची है, रोड से पूरा रनवे दिखाई देता है। तो इस तरीके से इस चिट्ठी को उन्होंने भेजा है। डिटेल चिट्ठी है नीतीश कुमार जी की, जो उन्होंने हरदीप सिंह पुरी माननीय केंद्रीय उड्डयन मंत्री को लिखा है। और उस, उसके बाद उन्होंने ट्वीट भी किया और ट्वीट में ये साफ साफ लिखा कि नाइट लैंडिंग सुविधा और एयरपोर्ट के विस्तार के लिए उन्होंने चिट्ठी लिखी है। और संजय झा ने इस चिट्ठी को शेयर भी किया और बाद में ये भी बताया कि दूसरे दिन यानी आज हरदीप सिंह पुरी से नीतीश कुमार जी ने बात की है फ़ोन पर, यानी फॉलोअप लिया है। उन्होंने उनको बताया कि हमने आपको चिट्ठी भेजी है दरभंगा एयरपोर्ट के विस्तार को लेकर के, समस्याओं को लेकर के। और नीतीश कुमार ने यह भी बताया कि इस पर उन्होंने सकारात्मक जवाब भी दिया है। संजय कुमार झा ने ट्वीट करके बताया कि following a letter to honourable minister following a letter to honourable minister Shri Hardeep Singh Puri, honourable CM Nitish Kumar spoke to him this afternoon. यानी कि चिट्ठी के बाद दिस आफ्टरनून जो है शाम को नीतीश कुमार ने बात की मिनिस्टर से और दरभंगा एयरपोर्ट की समस्याओं को उन्होंने कहा कि इसमें आप ध्यान दीजिए, देखिए। और Shri Puri assured to CM that ministry would do its best. और जो पुरी साहब है उन्होंने आश्वस्त किया है मुख्यमंत्री को कि वो इसको देखेंगे और इसको जो है जल्द से जल्द जो भी समस्याएं आ रही हैं उसको वो दूर करेंगे। तो बड़ा डेवलपमेंट है दोस्तों दरभंगा एयरपोर्ट के लिए कि पहली बार जो उड़ान शुरू होने के बाद पहली बार मुख्यमंत्री ने डायरेक्ट चिट्ठी लिखी है और इसका जिक्र सोशल मीडिया से लेकर तमाम जो है फोरम पर इसका जिक्र हो रहा है। और अब उम्मीद यह है कि इतने इतनी बड़ी जो डेवलपमेंट है, सीधा मुख्यमंत्री का जो इसमें एंट्री है, इससे यह होगा कि यहाँ पर बहुत सारी समस्याएं जो है वो दूर हो, हो जाएंगी, ऐसी उम्मीद की जा रही है। क्योंकि अभी तक जो लोग इस सवाल को उठा रहे थे वो सांसद के स्तर पर उठा रहे थे या पूर्व मंत्री के स्तर पर उठा रहे थे, लेकिन पहली बार मुख्यमंत्री की तरफ से ये बात कही गई है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते हैं Darbhanga Rocks। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।